अमर सिंग चमकीला का वाइरल हो रहा है ये सीन जिसमें डारेक्टर ने काफी बारीकियों से शूटिंग की है अमर सिंग चमकीला फिल्म का वाइरल हो रहा है ये सीन जी हाँ OTT platform Netflix पर रिलीज हुई अमर सिंग चमकीला का जो सीन चाया हुआ है अब उसके बारे में बात करते हैं इस सीन में दिलजीत और परनीती चमकीला और अमर जोत के किर्दार में स्टेज पर परफॉर्मेंस करते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं दोनों पूरी तरह से अमर सिंग चमकीला और अमर जोत कोर के रंग में रमे हुए हैं एक जलक में आप शायद ही पहचान पाएं कि वो एक्टिंग कर रहे हैं या रियल लाइफ में वही हैं इस सीन को रियल लाइफ सीन से कंपेर किया जा रहा है जिसके देखने के बाद लोग काफी कंफ्यूज हो रहे हैं दोस्तों दर असल ये सीन चमकीला और अमर जोत कोर के असल म्यूजिक वीडियो से इंस्परेशन लेकर तयार किया गया है जाल ढाल हाव भाव कपड़े से लेकर बैक्राउंड लगे परदे तक ऐसे कॉपी किये गए हैं मानो असल हो डिरेक्ट इम्तियास की पहनी नज़की दाथ देनी पड़ेगी यही वज़ा है कि उनकी आँखों से परदे पर टेट हाउस का नाम भी नहीं छूटा है इस सेन में फरनीती और दलचीत में उसी रंग के कपड़े पहने हैं जो असल वीडियो में चमकेला और अमरजोत कौर ने पहने थे इतना ही नहीं दोनों के एक्सप्रेशन के साथ हाथों को उसी तरह से हिलाया जा रहा है इसे देखने के बार निर्देशन और एक्टिंग दोनों की तारिफ लाजमी हो जाती है आपको बताना चाहेंगे इंतियाज अली दोरा निर्देशित इस फिल्म में दिलचीत दुसांज लीड रूल में है यह पंजाब के मूर रॉक स्टार सबसे जादा रिकॉर्ड बेचने वाले सिंगर अमर संग चमकेला की सच्ची कहानी पर अधारित फिल्म है पर निती चोपडाने अमर संग चमकेला के पतनी अमर जोतकौर की भूमिका निभाई है यह फिल्म आउडियंस को पंजाब के लोग संगीत की दुनिया में ले चाती है जहां कभी चमकेला की आवाज चाही रहती थी लेकिन गुमनामे के अंधेरों में चमकेला और उसकी पतनी की आवाज को खामोश कर दिया गया कहानी जितनी चमकेला की है उतनी उस समाज की भी है जो ना अच्छे में आपके साथ है और ना बुरे में बस मौका मिलना चाहिए दोस्तों आपको बंदूग की नौक पर रख दिया जाता है जैसे अमर सिंग चमकीला को 27 साल की उमर में बंदू की नौक पर रखकर हत्या कर दे गई